नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study G S में। दोस्तों हम लोग bihar daroga mains का जो प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं उसमें आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर चौबीस को करने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों हम लोग इसमें तेईस प्रैक्टिस सेट समाप्त कर चुके हैं। अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट हम लोग KBC NANO बुक से कर रहे हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करना ना भूलें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग वहां से प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों इससे पहले हम लोग bihar daroga mains का बहुत सारा प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, अगर आप उसे नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, कह रहा है कि निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से किसकी ऊर्जा अधिकतम होती है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक्स किरणें की। एक्स किरणें जो है इसकी आपको विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से इसकी ऊर्जा जो है आपको अधिकतम होती है, यानी कि एक का right answer option number D हो जाएगा, एक्स किरणें। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दो में आपको कह रहा है कि हवा में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार होता है। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पाँच माइक्रोन से कम होता है। श्वसनीय सूक्ष्म कण वे कण होते हैं जो कम से कम इतने छोटे हो कि श्वसन के दौरान फेफड़ों में प्रवेश कर सके, और पाँच माइक्रोन से छोटे हवा में तैरते सूक्ष्म कण नासिका झिल्ली के द्वारा रोके नहीं जा सकते और परिणाम स्वरूप यह श्वसन द्वारा फेफड़े में पहुंच जाते हैं, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तीन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जो है वह प्रोटीन आपको प्रोटीन नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ प्रोटीन नहीं है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कपास। कपास प्रोटीन नहीं है बल्कि यह सेलुलोज से निर्मित होता है और सेलुलोज एक कार्बनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र होता है C six H ten O five और एन होता है, C six H ten O five और इंटू एन है। और यह एक बहुशर्करा है जिसमें एक ही प्रकार का अणु लगातार जुड़ने से हजारों अणुओं वाला पॉलीमर बन जाता है और बहुत सारे हरे पौधे की कोशिका भित्ति सेलुलोज की ही बनी होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार।
चार में कह रहा है कि निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है। चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि हाइड्रोजन। हाइड्रोजन में आपको न्यूट्रॉन नहीं होता है। हाइड्रोजन के समस्थानिक प्रोटियम में कोई न्यूट्रॉन नहीं होता है और प्रोटियम को हाइड्रोजन वन भी कहा जाता है तथा हाइड्रोजन के सभी समस्थानिकों में प्रोटियम सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव में कह रहा है कि ट्राइग्लिसराइड क्या है। पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह एक वसा है। मानव शरीर में वसा की संरचना ट्राइग्लिसराइड से निर्मित होती है और यह जीवों तथा वनस्पतियों की वसा का भी निर्मा नि, निर्मातक पदार्थ है, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः में आपको कह रहा है कि आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है। छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हाइग्रोमीटर से। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात। और कुछ इसमें ऑप्शन देख लेते हैं। इसमें आपको दे रहा है कि वायु में उपस्थित नमी की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं और आर्द्रता हाइग्रोमीटर के द्वारा आपको हाइग्रोमीटर नामक उपकरण से नापी जाती है, यानी कि इसका right answer option number B हो जाएगा। उसके बाद ऑप्शन ए में दे रहा है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर से द्रव का घनत्व को मापा जाता है। और ऑप्शन नंबर सी में दे रहा है पायरोमीटर। पायरोमीटर से किसी वस्तु की सतह के उच्च तापमान को मापा जाता है, जबकि लैक्टोमीटर जो है आपको दूध के घनत्व को मापा जाता है लैक्टोमीटर से, और इसकी शुद्धता के बारे में जानकारी देता है लैक्टोमीटर। इसका right answer option number B. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात। कह रहा है कि कीट दंश से होने वाली खुजली किसके कारण होती है। सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फॉर्मिक अम्ल के कारण होती है। लाल चींटी, बर या कीट की डंक आदि में फॉर्मिक अम्ल होती है और चींटी इस फॉर्मिक अम्ल को त्वचा में प्रवेश करा देती है, जिसके जिसके कारण आपको तेज जलन होती है, जिससे तेज एलर्जी के रिएक्शन हो सकता है। इससे मेडिकल साइंस में एन एनाफाइलैक्सिस नाम दिया गया है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है कि एक कृत्रिम उपग्रह में एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है। आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सौर सेल। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन में कह रहा है कि डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप है। नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं और आपको डब्ल्यू डब्ल्यू इस प्रणाली के प्रवर्तक जो थे वह आपको ब्रिटिश विज्ञानी जो थे सर टिम बर्नर्स ली थे। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस।
दस में कह रहा है कि निम्नलिखित बहुलकों में से किसका उपयोग ना चिपकने वाली कड़ाही के निर्माण में किया जाता है। दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि टेफ्लॉन का। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित प्रजातियों में से कौन सी दांत वाली वेलों में विशालतम है। ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि sperm whale. Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जल को जीवाणु मुक्त करने हेतु प्रयुक्त होता है। बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपयुक्त सभी यानी कि ओजोन, क्लोरीन डाइऑक्साइड और क्लोरामीन, आपको तीनों आपका इसमें हो जाएगा यानी कि डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि विषाणु यानी कि virus. Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। कह रहा है कि निम्न में से कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि नाना देशी। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में आपको कह रहा है कि बम्बई में नाविक विद्रोह की शुरुआत कब हुई। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अठारह फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को बम्बई में I N S तलवार नामक जहाज के नौ सैनिकों के द्वारा किया गया और सैनिकों ने आज़ाद हिंद फौज के बिल्ले लगाए और इन्होंने भी इन्होंने भी बराबरी की मांग की और पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को नौसेना के विद्रोहियों ने सरदार पटेल के दबाव में आकर समर्पण कर दिया, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। कह रहा है कि चीन की समाचार एजेंसी का क्या नाम है। सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि न्यू चाइना न्यूज एजेंसी, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में आपको कह रहा है कि आर्थिक नियोजन विषय है। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको समवर्ती सूची में है। आर्थिक नियोजन विषय समवर्ती सूची का है और आर्थिक नियोजन विषय को लेकर ही भारत सरकार ने योजना आयोग की स्थापना की थी, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है कि किसी देश की किसी देश की प्रति व्यक्ति आय प्राप्त की जाती है। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि उपरोक्त दोनों से, यानी कि जनसंख्या से और राष्ट्रीय आय से, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस में कह रहा है कि चिटगांव सशस्त्र छापामारी की योजना बनाई गई थी।
उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सूर्यसेन ने। सूर्यसेन ने अपने सहयोगी अनंत सिंह, गणेश घोष तथा लोकीनाथ बाउल के साथ मिलकर के उन्नीस सौ तीस ईस्वी में चिटगांव शस्त्रागार लूट की योजना बनाई थी और उन्होंने उन्नीस सौ तीस ईस्वी में ही इंडियन आर्मी की चिटगांव शाखा के पैंसठ क्रांतिकारियों के साथ मिलकर कब्जा किया और वहां राष्ट्रीय झंडा फहराया तथा सूर्यसेन ने असहयोग आंदोलन में भी सक्रिय भूमिका निभाई थी। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बीस में आपको कह रहा है कि रामोसी विद्रोह सही रूप में किस भौगोलिक इलाके में हुआ था। बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको पश्चिमी घाट में हुआ था। रामोसी विद्रोह अठारह सौ बाईस से उनतीस के दौरान पश्चिमी घाट यानी कि महाराष्ट्र के सतारा क्षेत्र में वासुदेव बलवंत फड़के के नेतृत्व में हुआ था, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है कि किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन उन्नीस सौ बीस के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे। इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि छपरा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहा है कि किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित है। बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जूनागढ़। जूनागढ़ अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कह रहा कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे। तेईस का राइट आंसर हो जाएगा option number A Atmaram Pandurang. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कह रहा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ था। यहाँ पे सत्ताईसवां दे रहा है, पे अट्ठाईसवां होना चाहिए। अट्ठाईसवां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ था। चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बांकीपुर में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको twenty five. Question number twenty five में कह रहा है कि सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी कब प्रदान की। पच्चीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। Option number A right answer हो जाएगा। सम्राट शाह आलम द्वितीय और उसके उत्तराधिकारी नाममात्र के सम्राट थे और वे अपने अभिष्टों मराठों तथा अंग्रेजों के हाथ की कठपुतली थे। इसी के समय में पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ तथा सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था और शाह आलम द्वितीय ने बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा की दीवानी प्रदान की। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपको ट्वेंटी सिक्स कह रहा है कि जालियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे। छब्बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि किचलू तथा सत्यपाल के बंदी बनाने के प्रति विरोध करने के लिए। Option number B right answer हो जाएगा। Question number twenty seven twenty seven में आपको कह रहा है कि महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था। सत्ताईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कुंडग्राम में। महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम यानी कि कुंडलपुर में यानी कि वैशाली के निकट लगभग पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व में हुआ था, यानी कि option number A right answer हो जाएगा।
अट्ठाईस में कह रहा है कि राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस, कह रहा है कि अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की। उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शिशिर कुमार घोष के द्वारा किया गया था अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में कलकत्ता में। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस में आपको कह रहा है कि अकबर के शासनकाल में टोडरमल इससे संबंधित था। तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भू राजस्व सुधार से। थर्टी वन में कह रहा है कि कलहन के द्वारा रचित राजतरंगिणी में है। इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कश्मीर का इतिहास। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस। बत्तीस में कह रहा है कि किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई थी जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन नहीं था, यानी कि बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको तैंतीस। तैंतीस में आपको कह रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध का प्रारंभ किस वर्ष में हुआ। तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में द्वितीय विश्व युद्ध का आपको प्रारंभ हुआ। Option number C right answer हो जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध तीन सितंबर आपको उन्नीस सौ उनचालीस को शुरू हुआ तथा चौदह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को समाप्त हुआ था। Option number C right answer हो जाएगा। चौंतीस में कह रहा है कि निम्न में कौन सी प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी। चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि देख लेते हैं क्या दे रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी। तो चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अस्पृश्यता की समाप्ति। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में बम्बई में आचार्य केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से महादेव गोविंद रानाडे तथा आत्माराम पांडुरंग चंद चंदवरकर आदि के द्वारा की गई थी। और प्रार्थना समाज का मुख्य उद्देश्य था जाति प्रथा का विरोध, स्त्री पुरुष विवाह आयु में वृद्धि और स्त्री शिक्षा आदि को प्रोत्साहन प्रदान करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस, करा कि दिल्ली चलो का नारा दिया था। पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एस सी बोस ने, यानी कि सुभाष चंद्र बोस ने, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस, करा कि कारकोट राजवंश का संबंध निम्नलिखित में से किसके इतिहास से था। छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको जम्मू कश्मीर के इतिहास से संबंधित था। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस, कह रहा कि स्वेज नहर के बन जाने के पश्चात भारत और यूरोप के मध्य की समुद्रिक दूरी में कितनी कमी आई? सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सात हज़ार किलोमीटर की। स्वेज स्वेज नहर लाल सागर और भूमध्य सागर के संबंध करने वाली एक नहर है और सन अठारह सौ उनसठ में एक फ्रांसीसी इंजीनियर फर्डिनेंड की देखरेख में स्वेज नहर का निर्माण शुरू हुआ था। Option number B right answer हो जाएगा। अड़तीस में कह रहा कि नेलोंग घाटी किस राज्य में स्थित है? अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको उत्तराखंड राज्य में स्थित है। नेक्स्ट देख लेते हैं अड़तीस का right answer option number D Uttarakhand. Question number उनचालीस कह रहा कि दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चेन्नई में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस में झीलें हैं और उसका स्थान दिया है कि आप कहाँ अवस्थित है। अष्टमुदी झील जो हो जाएगा वह आपको केरल में, पुलिकट झील तमिलनाडु में, रूपकुंड झील जो है वह आपको उत्तराखंड में और सूरजकुंड झील जो है वह आपको हरियाणा में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस। कह रहा कि निम्नलिखित में से किस उद्योग की अवस्थिति के लिए कच्चे माल की उपलब्धि मूल कारक नहीं है? इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इलेक इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको फोर्टी टू। फोर्टी टू में कह रहा है कि निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? आपको इसका सही उत्तर बताना है। बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सभी को, यानी कि चिल्का झील, लोकटक झील, केवलादेव और बुलर झील, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। और भारत में कुल पच्चीस स्थान शामिल है इस सूची में, जिसमें आपको ये सब चारों हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस सागर में लवणता सबसे अधिक है? तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मृत सागर में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी फोर। फोर्टी फोर में कह रहा है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सैंडल पीक। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची चोटी सैंडल पीक है, इसकी ऊंचाई जो है सात सौ बत्तीस मीटर है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस में आपको कह रहा है कि पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध ब्लेयर प्रवाल भित्ति मृत हो रही है। पैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसमें बी दे रहा है कि अत्यधिक जहाजरानी के कारण, लेकिन इसका राइट आंसर ए होना चाहिए, अत्यधिक मत्स्य के कारण। इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। इसमें इसमें बुक में राइट आंसर बी दे रहा है, यानी कि अत्यधिक जहाजरानी के कारण, लेकिन इसका right answer option number A अत्यधिक मत्स्य के कारण होता है। आप लोग इसको एक बार बुक से चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स।
कह रहा है कि राष्ट्रीय राजमार्गों की भारत में राज्यवार लंबाई की दृष्टि से वह राज्य जहां राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई सर्वाधिक है वह है। छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B Maharashtra. Next देख लेते हैं सैंतालीस में कह रहा है कि निम्नलिखित नहर नगरों में अलकनंदा एवं भागीरथी कहाँ मिलकर गंगा नदी बनाते हैं। सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number D Devprayag. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कह रहा है कि भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य है। अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number D Uttar Pradesh. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास कह रहा है कि भारत में सबसे अधिक कॉफी उत्पन्न करने वाला राज्य है। उनचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कर्नाटक। भारत में सबसे अधिक कॉफी उत्पन्न करने वाला राज्य कर्नाटक है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचास कह रहा कि भांगड़ा नागल किस नदी पर बनाया गया है। पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह आपको सतलज नदी पर बनाया गया है। इक्यावन में कह रहा है कि भारत का सबसे बड़ा कपास उत्पादक है। इक्यावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुजरात। इसमें आपको आंसर ए दे रहा है महाराष्ट्र, लेकिन इसका right answer option number B होगा, गुजरात हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको बावन कह रहा है कि पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट का मिलन स्थल है। बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि नीलगिरी। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरेपन कह रहा है कि सुंदरवन क्षेत्र में है, सुंदरवन क्षेत्र में है। तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सघन मैंग्रोव वन, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। सुंदरवन क्षेत्र सघन मैंग्रोव वनों के लिए प्रसिद्ध है और मैंग्रोव के वृक्ष की जड़ें जालीदार होने के कारण तटीय मिट्टी का कटाव रोकने एवं सागरीय लहरों को रोकने में सक्षम होते हैं। Option number D right answer हो जाएगा। चौवन में कह रहा है कि भारत में निम्नलिखित भौतिक विभाजन है। चौवन का right answer option number A हो जाएगा, यानी कि पर्वत, पठार और मैदान। और इसमें एक चीज़ और देना चाहिए, समुद्र तटीय क्षेत्र होना चाहिए, जो कि तीन ही दिया है, यानी कि आपको भारत में भौतिक विभाजन पर्वतीय क्षेत्र, पठारी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र और समुद्र तटीय क्षेत्र हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से देश की सीमा भारत की सीमा से नहीं लगती है। पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ताइवान। भारत की सीमा पश्चिम में पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान, उत्तर में चीन, नेपाल और भूटान तथा पूर्व में बर्मा एवं बांग्लादेश से लगती है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन कह रहा है कि इनमें राज्यसभा का अध्यक्ष कौन है। छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उपराष्ट्रपति। सत्तावन में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। संतावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि संविधान की प्रस्तावना को। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको अट्ठावन अट्ठावन में कह रहा है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के आधारभूत ढांचे के सिद्धांत को स्पष्ट किया है। अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि केशव भारती वाद उन्नीस सौ तिहत्तर में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनसठ। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न अपना पद धारण करता है। उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि भारत का महान्यायवादी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के चार भाग पाँच में उल्लेखित है कि भारत का महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न अपना पद धारित करेगा, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर साठ। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त जो है वह आपको सफेद होता है। साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि तिलचट्टा। तिलचट्टा यानी कि कॉकरोच में सफेद रक्त होता है क्योंकि कॉकरोच के रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी होती है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ में आपको कह रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई है। इकसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत। भारतीय संविधान के एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत किसी राज्य विधानसभा द्वारा दो तिहाई बहुमत से प्राप्त पारित करने पर संसद विधि के द्वारा उस राज्य में विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति कर सकती है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बासठ में कह रहा है कि भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंध रहा है। बासठ के राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि we we Giri. Next देख लेते हैं बासठ का right answer option number A V V Giri. Question number sixty three में कह रहा है कि भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी। तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी केरल में। भारत में केरल प्रांत में उन्नीस सौ सत्तावन में पहली साम्यवादी सरकार ई नंबूदिरीपाद के नेतृत्व में बनी थी, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंसठ कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी अनुमति रोक ले। चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अनुच्छेद एक सौ ग्यारह के अनुसार जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों के द्वारा पारित किया गया है तब वह राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा और राष्ट्रपति घोषित करेगा कि वह विधेयक पर अनुमति देता है या अनुमति रोक लेता है, यानी कि option number D right answer हो जाएगा।
पैंसठ कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में निम्नलिखित में से कौन सा देश अस्थायी सदस्य नहीं है। पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जापान। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन तथा चीन, जबकि जापान अस्थायी सदस्य नहीं है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स में कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौते को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की शक्ति प्रदान करता है। छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अनुच्छेद दो सौ तिरपन। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन में कह रहा है कि राज्यसभा के सभापति और उपसभापति की अनुपस्थिति में सदन की अध्यक्षता कौन करता है। सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि उपसभा अध्यक्षों के पैनल का कोई एक सदस्य। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ में आपको कह रहा है कि हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल। अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि समाप्त होने का विषय नहीं है। Option number D option number D right answer हो जाएगा। सिक्सटी नाइन में कह रहा है कि पंचायती राज का चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है। उनहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि राज्य सरकार के द्वारा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपको सत्तर कह रहा है कि भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है। सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत। भारतीय संविधान के राज्य में नीति निर्देशक सिद्धांत में अनुच्छेद चालीस में प्रावधान है कि राज्य ग्राम पंचायतों के संगठन के लिए कदम उठाएगा तथा इनको स्वायत्त शासन स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने के लिए शक्तियाँ प्रदान करेगा, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। इकहत्तर में आपको कह रहा है कि भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है। इकहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपरोक्त सभी यानी कि शक्तियों का विकेंद्रीकरण, लोगों की हिस्सेदारी और सामुदायिक विकास। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर में कह रहा है कि सफलतापूर्वक कार्य करने हेतु पंचायत राज को पूरे सहयोग की जरूरत पड़ती है। बहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि स्थानीय जनता की। नेक्स्ट देख लेते हैं तिहत्तर में कह रहा है कि राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं। तिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बारह व्यक्ति, और ये आपको संविधान के अनुच्छेद अस्सी के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर कह रहा है कि थर्मस फ्लास्क में लंबे समय तक तरल गर्म या ठंडा रहता है क्योंकि ऊष्मा की कोई हानि अथवा प्राप्ति नहीं होती है। चौहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों यानी कि संचालन और संवहन विकिरण, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचहत्तर में कह रहा है कि भारतीय संविधान की जिस धारा के अनुसार विधानसभा का गठन होता है वह है। पचहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि धारा एक सौ सत्तर के अनुसार राज्यों में विधानसभाओं के गठन का प्रावधान है, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। आज का अंतिम क्वेश्चन आपका कह रहा है कि भारतीय संविधान के अनुसार संघ का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है। छिहत्तर के राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि राष्ट्रपति। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको bihar daroga mains का प्रैक्टिस सेट नंबर चौबीस था। इससे पहले हम लोग तेईस प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, अगर उसे आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट हम लोग KBC NANO बुक से लेकर के आए हुए थे। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करना ना भूलें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम के माध्यम से। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप लोग वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।